नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं नीम पावडर के फायदों के बारे में बात करेंगे दोस्तो नीम ओसदिय गुणों से भरपूर एक पेड़ है जिसका आयूर्वेद में महतुप पूनस्तान है नीम स्वाद में कडवा होता है और नीम की तासीर ठंडी होती है इसलिए गर्मियों में नीम के पत्तों से बने जूस का सेवन सरीर को ठंड़क परदान करता है उस दिय गुणों से परिपून होने के कारण नीम का उपयोग बहुत से आयूर्वेदिक और होमियोप पैठी दवाओ में किया जाता है दवाओ के साथ-सात नीम का उपयोग कई प्रोडक्ट जैसे साबून, सेंपूँ, हेस वोस और हेंड वोस आधी में किया जाता है इसके अलावा बात करें नेम पावडर की तो नेम की पत्यों को सुखा कर उनको ग्राइंडर जार में फिस कर नेम पावडर तयार किया जाता है नेम पावडर का उप्योग अनेक रोगों एवं समस्याओं के निदान में किया जाता है दोस्तु आईए जानते हैं नीम पावडर में पाये जाने वाले पोसक तत्तु के बारे में दोस्तु नीम पावडर में प्रोटीन, केलसियम, कार्बोहाइडरेट, फाइबर वसा, फोसफोरस और पोटेशियम के साथ विटामिन C, अमीनो एसिड और टेनिक एसिड जैसे कहीं पोसक तत्तु पाये जाते हैं दोस्तो आईए जानते हैं नीम पावडर के फाइदों के बारे में नीम पावडर का नियमिन सेवन परती रोधक छमता को बढ़ाने में मदद करता है और इस सरीर को कमजोर परती रोधक छमता के कारण होने वाली कई बिमारियों से बचाने में सायक होता है इसके अलावा नेम पावडर में एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण पाई जाते हैं जो रक्त में मुझूद हानी कारक विसाक्त पधार्तों और ऐसुध्यों को दूर कर रक्त को सुध करते हैं तउचा स्वाच्ते के लिए नेम पावडर का इस्तमाल फाइदे मद होता है नेम में मुझूद एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण एकजीमा, सोरैसिस और मुहसेवे बलेक हेंड्स जैसी तउचा समस्याओं के इलाज में सायक होते हैं इसके अलावा नेम में विटामिन C की उच्छ मातरा पाई जाती है जो बेजान चेहरे में नई चमक लाती हैं इसके लिए आप एक चमच नेम पावडर में पानी मिला कर पेष्ट बना लें और इस पेष्ट को चेहरे पर लगा कर छोड़ दें जब यह अच्छे से सूख जाए तो चेहरे को ठंडे पानी से धोले नेम पावडर का सेवन कैंसर जैसी जान लेवा भिमारी से बचाओ कर सकता है नेम की पत्यों में एंटी कैंसर गुण पाई जाते हैं जो सरीर में कैंसर को सिकाओ को पनपने से रोकने में मदद करते हैं और कैंसर से बचाओ करने में सायक होते हैं अगर आप नियमित रोप से नेम पावडर का सेवन करते हैं तो यह आपको कैंसर जैसी जान लेवा भिमारी से बचा सकता है दातों की सभी समस्याओं को दूर करने के लिए भी नेम पावडर बहुत ही ज़्यादा लाबकारी है अगर आपके दात में दर्द होता है या दात में कीडे लग गई हैं और मसूडों से खून आता है तो आप इन सभी समस्याओं से चुटकारा पाने के लिए नेम पावडर का उप्योग करें इसके लिए आप टूथ पेस्ट पर नेम पावडर मिला कर ब्रस करें डाइबिटीज को कंट्रोल करने के लिए भी नेम पावडर का सेवन अच्छा होता है रोजाना सुबे खाली पेट एक चमच नेम पावडर का सेवन रेक्त में मुझूद सुगर के अस्तर को कम करता है और डाइबिटीज को कंट्रोल करने में आपकी सहता करता है नेम पावडर बालों पर परदूसन की वज़े से होने वाले नुकसान को ठीक करता है जिससे बालों में खुजली समय से पहले बालों का सफेद होना दो मुहे बाल और बालों का जड़ना रुपता है इसके अलावा नेम पावडर में एंटी फंगल गोन पाए जाते हैं जो डेंटरप को धूर कर बालों को सुवस्तवे मजबूत बनाए रखते हैं इसके लिए आप नेम पावडर को पानी में मिला कर पेस्ट बना लें और इस पेस्ट को इसकेल पर अच्छी तरह लगा कर उंगलियों से तीन से चार मिनट हलकी मसाज करें जिससे यह इसकेल में अच्छे से समाज आएं करीब 20 मिनट बाद बालों को ठंडे पानी से दोलें पाचन सम्मंदी समस्याओं के निदान के लिए भी नीम पावडर का सेवन फाइदे मद होता हैं दरसल नीम में पाए जाने वाले ओसिद्य गुण पाचन में सुधार कर पेट में अमलों के इस्तर को संतुलित करते हैं तता कैस, वैक, कब्ज जैसी अन्य पेट समस्याओं से छुटकारा दिलाने में मदद करते हैं बागवानी के लिए भी नीम पावडर का इस्तमाल किया जा सकता है अगर आपके पोधे में कीडे लग गए हैं तो आप नीम पावडर का चिड़काओं पोधे की जड़ों पर करें ऐसा करने से बहुती जल्द पोधे में लगेवे कीडे नश्ट हो जाएंगे दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें